हालो फ्रेंड्स वेलकॉम टु माई चानेल रोजीस गुड लाइफ ये चानेल में नहीं है वो मेरे चानेल को जो लाइक सस्क्राइबर सेर कीजिए पास में देगे वेल आइकन को क्लिक कर दिजेगा आप मेरे नहीं रेसिपी सदेख सकते हैं चलि आज एक नहीं रेसिपी बनाते हैं दही चिकेन ये रेसिपी तो सब ने खाई होगी पर आज में एक नहीं तरीके से बना रही हूँ इसको बनाने के लिए मैं ये सब इंगडेंच लिया हूँ चिकेन, दाही, जिंजर गालिक पेस्ट, आलू और थोड़ा सा ओनियन पेस्ट लिया हूँ चलि अभी बनाना स्टार करते हैं मैं लगवख 500 ग्राम चिकेन लिया हूँ ओनियन गालिक पेस्ट लिया हूँ दाही लिया हूँ और आलू लिया हूँ जिंजर गालिक पेस्ट लिया हूँ और टमाटो लिया हूँ और मैं चिकेन लिया हूँ चले अभी बनाते हैं पहले चिकेन को हम अच्छे से धोलेंगे और उसका पाने निकालें फिर उसमें मैं तीन टेबल स्पुन हल्दी पाउडर और दो टेबल स्पुन रेड चिली पाउ मैरिनेट करके इसको हम अधा घंटे तक फ्रीज में रख देंगे दिखिए इसको मैं अच्छे से मैरिनेट कर लिया हूँ और फ्रीज में रख लिया हूँ चलिए अभी मसाला बना दें पहले मैंने कड़ाई को गरम कर लिया हूँ और उसमें लगभग में तीन टेबल स्पू जिंजर गालिक पेश्ट डाला हों और जिंजर गालिक पेश्ट डाल के अच्छे से भूनेंगे पिर उसमें लगवक वाँ ह्मिड मीड़ै साइस्टमाटर को चैप करके डाल दिया हो और 2 टेबल स्पून हल्दी पाउडर और 2 टेबलस्पून मैंने कस्मीरी रेडशिली पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला और में लगई 한 두 बड़े स्पून मतलो चिकेन मसाला डाला हूं मसाला सब डाल के अम आछे से मिला लेंगे और उसे हमने इसके अच्छे से भूनेंगे पयास ट्रमाटर अधरक लेसन हमारा अच्छे से भून जाएगा और उसका कच्छा पर निकल जाएगा उसी टाइम तक हमें भूनना है देखिए उसका अलर भी चेंज हो गया है और उसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे हमारा मसाला बरना अच्छे से कुक करेंगे जैसे हमारा मसाला से तेल छोड़ देगा उसी टाइम तक हमें अच्छे से बूनना है गाइस वीडियो अगर पसंद आए तो चानिल को जरो लाइक सस्क्राइबर सेयर कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स में भी सेयर कीजिए दे आज में थोड़ा सा ने तरीका से बना रही हूं इस रेसीप को आप घर में जरू ट्राइ कीजिएगा कैसा लगा मुझे कर्मेंट बक्स मतलब बताईएगा देखिए अभी मैं उसको ठकन लगा के छोड़ लो बेडम फ्लेंप से कूक कर लिया हूं पांस से दस मिनुट तक अच्छे से कूक देखिए गई उसका कलर बिलकुल चेंज हो गया है और मसला से ओल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है दीए कलर कितना अच्छा हैं अब हम और उसको अच्छे से भूनेंगे और उसमें मैंने वाट अबर स्पन गी डाला हूं यह पांद तो तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है मैंने गी डाल के अच्छे से मिला लिया हूं देखिए और अभी उमें और उसको अच्छे से कूक करेंगे और हमें 10-15 मिनिट्स तक कूक करना है देखिए हमारा आलू जिकेन थोड़ा सा कूक पक जाएगा उसी टाइम तक हमें अच्छे से कूक करन देखिए गाइज इसको अभी हम और थोड़ी देट कूक करेंगे अभी में ढखकन लगा लिया हूं और और में हमें 5-6 मिन्दे तक और कूक करेंगे देखिए गाइज रेसिपी को जरू ट्राई किजेगर कैसा लगा मुझे कमन बक्स में जरूर बताएगा देखिए उसका कितना चेंज हो गया है रेसिपी खाने बहुत टेस्ट लगता है देखिए गाइस हमारा चिकन और आलू अच्छे से पग गया है और यह रेसिपी बनके रेडी हो गया है देखिए गाइस कितना अच्छा कलर आया है और खाने भी बहुत टेस्ट लगता है रेसिपी और ठोड़ा साम गरम मसाला डालेंगे डालके अधिये अभी हमारा सुपर टेस्टी दही चिक्वड आलू करी रेसीपी बनके रेडी हो गया है दिखेगा इस के बैसे जिल चानल सभाएग शुड़ा भास करना मत भूलेगा stay safe and keep smiling always